नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपने कई बार देखा होगा जो बड़े बड़े अपार्टमेंट होते हैं, बंगलो होते हैं, उनके टेरेस के ऊपर गार्डन किया जाता है, गार्डन अरेंज करते हैं, वहाँ पे अलग अलग तरह के प्लांट लगवाए जाते हैं। तो यदि आप उस तरह से अपने घर के ऊपर भी प्लांट लगवाना चाहते हैं, गार्डन बनवाना चाहते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि वहाँ पे आपको किस तरह से अरेंजमेंट करना है, काम किस तरह से करना है। वहाँ पे सभी जो इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं वो आपको याद रखिए, वहाँ पे आपको हर तरह का काम करना होता है। वहाँ पे आप गार्डन बनवाओगे, प्लांट लगवाओगे, उसकी वजह से आपका जो टेरेस का जो फील है वो बहुत ही बेहतरीन और सुंदर बन जाता है। और प्लांट की वजह से हमें वहाँ पे ऑक्सीजन भी ज़्यादा मात्रा में मिलता है। ये बहुत ही बेनिफिट है आपका। तो चलिए अब हम आ गए हैं टेरेस पे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह से जो प्लांट के लिए अरेंजमेंट किया हुआ है। देखिएगा बहुत ही बढ़िया सा जो अरेंजमेंट है वो किया हुआ है। जो भी हमारा एक्सटर्नल वॉल है, जो भी हमारा एक्सटर्नल दीवार है, पैरापिट है, उसे लग के ही, उसी के साथ ही जुड़ के ही वहाँ पे हमने प्लांट्स के लिए टोटली अरेंजमेंट किया हुआ है। कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं, कुछ अलग अलग तरह के जो प्लांट है वो आप वहाँ पे लगवा सकते हैं। देखिएगा वहाँ पे आपको जो जगह लगेगा वो कम से कम दो फीट लगेगा। दो फीट आपको वहाँ पे प्लांट लगवाने के लिए कम से कम जगह चाहिए, ताकि वहाँ पे आपका जो भी जो भी कुंडी वगैरह रहता है, जो प्लांट लगवाने के लिए कुंडी रहता है, वो कुंडी आपका वहाँ जो कुंडी है वो आसानी से बैठ सके, इसलिए हमें वहाँ पे कम से कम दो फीट तो जगह चाहिए ही चाहिए। उससे कम भी जगह आप वहाँ पे अरेंज कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे आपको जो नॉर्मली छोटे वाले जो प्लांट है वो लगवाने पड़ेंगे, ताकि आपका जो स्पेस भी वहाँ पे कम रहेगा, तो आपको कम जगहों में वहाँ पे अरेंजमेंट करना पड़ता है। देखिएगा इस तरह से जो अरेंजमेंट किया हुआ है। और दूसरी बात, जो वहाँ पे हमने कट्टा बनवाया हुआ है, जो प्लांट के पास ही जो आपको वहाँ पे दिखेगा ये कट्टा जो है, उसका यूज़ आप वहाँ पे सिटिंग के लिए भी कर सकते हैं। वहाँ पे आप टेरेस पे जब जाओगे, जब नॉर्मली आप टेरेस पे जाते हो, फ्री रहते हो आप, तो वहाँ पे टेरेस पे जाने के बाद वहाँ पे सिटिंग के लिए भी आप उसका यूज़ कर सकते हैं। उसका जो साइज़ आपको देना है वो कम से कम एक फीट दे दीजिएगा। उसका जो विड्थ है वो कम से कम एक फीट दे दीजिएगा, और उसका जो हाइट है वो आपको दो फीट देना है। दो फीट उसकी ऊंचाई और उसकी जो विड्थ है वो आपको कम से कम एक फीट, ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ फीट, दो फीट भी आप वहाँ पे दे सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपका जो सेटिंग है वो वहाँ पे आसानी से आपको मिल जाता है। वहाँ पे आप प्लांट के साथ वहाँ पे आप सेटिंग वगैरह भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने घर के टेरेस के ऊपर जो गार्डन जो है वो अरेंज कर सकते हैं। और याद रखिएगा, जब भी आपका गार्डन वहाँ पे आपको अरेंज करना होगा तो वहाँ पे क्या है कि वाटर प्रूफिंग का ट्रीटमेंट जो है वो ज़रूर करवा लीजिएगा। वाटर प्रूफिंग आप वहाँ पे नहीं करोगे तो वहाँ पे पानी की वजह से आपके जो घर में है लीकेज वहाँ पे होने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि पानी का जो फ्लो है, बारिश का जो पानी है वो आसानी से टेरेस से बाहर निकलना बहुत ही ज़रूरी है। इसलिए हमें वहाँ पे वाटर प्रूफिंग का जो काम है वो ज़रूर करके लेना है। और ये सभी चीज़ों के हिसाब से अपने घर का जो काम है वो आप करोगे तो आपका जो काम है वो बेहतर क्वालिटी का ज़रूर बन जाएगा और आपका जो टेरेस का जो फील है वो भी बहुत ही सुंदर बन जाता है। यहाँ पे देखिएगा जो हमने वहाँ पे कट्टा बनवाया हुआ है वहाँ पे हमने ग्रेनाइट भी फिक्स किया हुआ है, ग्रेनाइट, ताकि आप वहाँ पे जो है आसानी से सिटिंग भी कर सकते हैं। वहाँ पे आपको जो भी पसंद आए, जो भी आपको ग्रेनाइट पसंद आए, मार्बल पसंद आए, वो आप वहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। आपका खर्चा आपको वहाँ पे कम करना होगा तो वहाँ पे आप नॉर्मली टाइल भी जो है वो फिक्स कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। उसी के साथ ही बेल आइकॉन भी जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।